उत्रप्रदेश के हापुर से एक बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है आप तमाम लोग जानते हैं कि देश भर में कावर यात्रा पर शिव भक्त निकले हुए हैं ऐसे में उत्रप्रदेश के हापुर में एक बड़ा मदरसा है और उस मदरसा के बाहर कावर यात्रा में शामिल कुछ लोगों ने हंगामा मचा दिया, जी हाँ, आपको बताते चले के वीडियो में ये साफ देखने को मिल रहा है कि किस तरह से गाली गुलोच करते हुए, कावर यात्रा में जो लोग हैं वो दिखाई दिये, मा बहन की गाली देते हुए, उनकी तस्वीर है सामने आ वीडियो ऐसा सामने आया, जिसमें ये साफ साफ देखा जा सकते है कि किस तरह से बड़ा मदरसा, जो है जो मदरसा है, उसके गेट को तोड़ने की भी कोशिशें की गई है, इसके अलावा कई लोगों ने सीधे तोर पर वहाँ पर जो मदरसा के जो टीचर्स रहे होंगे, उनके सामने, चातरों के सामने माबहन की गालियां दी, ऐसी ऐसी गंदी गालियां जो किसी भी तरह से एक शिव भक्त के मुह से नहीं कुबूला जा सकता है, सवाल ये है कि क्या उत्तर प्रदेश पुलिस प्रशासन इस पर कारवाई करेगी, हाला कि आपको बता देश पू लोग कावरियातरा में माबहन की गालियां दे रहे हैं, क्या उनके ऊपर कारवाई नहीं होगी, जो लोग मदरसेख पर अटैक करने की तरह की कोशिच कर रहे हैं, क्या उनके ऊपर कारवाई नहीं होगी, सवाल यह है कि पिछले कुछ हफ्तों में जिस तरह से कावरियातरा से खवरें सामने आए और प पर हमला किया गया, अका वर्यू के बीच में जो कावरियें हैं, उनके द्वारा कहीं से ये खबर सामने आई कि इरिक्षा को ळूच दिया गया, उनके ड्राइवर को मारा गया, मुहित गालिब, उनका नाम था उनकी पास दिनों के बाद मॉत हो गई पुलीस ने हाला कि ये कहा कि उनकी मौत उसकी वज़ा से नहीं हुई, मारने की वज़ा से नहीं हुई, उनकी मौत किसी बीमारी की वज़ा से हुई, हाला कि आप उनकी बहन ये बयान दे रही है कि पुलीस ने जैसा जैसा हमें कहा, हमने वैसा वैसा किया, अब सवाल ये है कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में इस बार कावर यात्रा में शामिल हुए कई कावरियों ने सीधे तौर पर तमाशा हंगामा मचा करके रख दिया अब ऐसी एक तस्वीर सामने आई जिसमें पुलिस प्रशासन के सामने जैय श्रीराम का नारा लगाकर के हंगामा किया जा रहा है आप इस वीडियो को देखिए आप इस वीडियो को देखा आपको अंदाजा हो गया किस तरह से पुलिस प्रशासन भी जो है वो कहीं ने कहीं परिशान हैं वो चाह करके भी इन्हें रोक नहीं पा रहे हैं यतनी बेबस इस तरह की बेबसी पुलिस वालों की शायद आपने पहले नहीं देखी होगी यह बे प्रदेश में कावरियों के ऊपर SSP सहाब DM सहाब जो है हलीकॉप्टर से फूल बरसाने का काम कर रहे हैं तो वहीं कुछ कावरिया ऐसे भी हैं जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं सवाल ये है क्या गलती दूसरे पक्षकी होती भी है तो क्या इस तरह की हरकत करने की इजाजत इन्हें हैं? हाला कि अभी तक इन लोगों ने जतने आरोप लगाए हैं उनमें से कई आरोप जो है वो गलत ही साबित हुए हैं लगभग आरोप गलत ही साबित हुए कई बार इन्होंने कावर खंडित करने का आरोप लगा करके कई लोगों के गाड़ियों पर हमला किया बादने पुलिस प मामला हापुर के सिकंदर गेट इस्थित बरे मदरसे का है जहां एक गुंडा फॉर्चुनर गारी की छट पर बैट कराता है और मदरसे के सामने गारी रोग गाली गुलोस करने लगता है। में डंडे माने लगा और धंकी दिने लगा उसके साथ अन युवक भी गेट पर पहुंचते हैं और जैश्री डाम का नारा लगाते हुए मदरसे में घुशने की कोशिस करते हैं। साथ जाहिर है कि कानूनी विवस्ता को पुलीस ही खत्म कर चुकी है और गुंडों पर कारवाई करने की बजाए उन्हें संग्रक्षन दे रही है। मुझे तो बहुत शर्म आती है आपके पुलीस को आए या ना आए ये बहुत बड़ी बात है। एक और वीडियो को देखिए। तो दोस्तो आपने इस वीडियो को देख लिए आपको अंदाजा हो गया होगा कि किस तरह से उतरप्रदेश में साशन प्रशासन जो है वो विफल साबित हो रही है। इस वज़ा से क्योंकि वो बेबस है और ये बेबसी क्यूं है ये सब कुछ सोचने वाली बात है। आप इस पूरे परक्रम को किस तरह से देखते हैं अपनी राई कॉमेंट स्क्शन में जरूर दीचे।